भारत के ओडिसा के कोनार्क टेंपल में मौजूद ये चीज जो मैंने देखी इसने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया इस तस्वीर में आप एक जिराफ देख सकते हैं जिराफ जो कि अफरीका का एक मूल लिवासी जानवर है और इस चवी में अफरीकी व्यापारी कलिंग के राजा को एक जिराफ दे रहे हैं पर सोचने वाली बात तो ये है कि हमें बच्वन से यही पढ़ाया जाता आ रहा है कि भारत की खोस्तो भासको डगामा ने मई 20 साल 1498 में की थी तो 1250 में ओडिसा के कोनार्क टेंपल में बनी ये कलाकृती अफरीका और ओडिसा के बीच में हो रहे ट्रेड संबंद को क्यों दिखा रही है केना पारा वंदर का जो पहली सताब्दी में कलिंग महसागर में ओडिसा का एक महत्तवपून वंदर का था जो सायद कोनार्क मंदिर के पास 1250 इसवी में पहले ही पहुँच गया होगा